भगवान श्रे कृष्ण का जगननात पूरी मंदिर अपने आप में काफी सारे रहस्यों को और चमतकारों को समेटा हुआ है काफी सारे चमतकारों के बारे में तो मैं खुद वीडियो बना चुका हूँ आप लोगों जानकारी दे चुका हूँ शौटकट में बात करें तो यहां का जो सुदर्शन चक्र है जो आप कहीं से भी देखेंगे तो ऐसा लएगा वो आपको ही फेस कर रहा है मंदिर का जो जंडा है वो हमेशा हवा के विप्रीट डारेक्शन में ही लहराता है मंदिर का जो गुंबद है उसकी परचाई कभी नहीं बनती है और कोई भी पक्षी या विमान मंदिर के उपर से उड़ता हुआ आज तक नहीं देखा गया है मंदिर के प्रवेश दुआर के ही बात करें तो मंदिर के अंदर प्रवेश करने के बाद बिल्कुल साथ में ही लगा हुआ समुद्र जिसकी आपको आवाज सुनाई देना पूरी तरह से बंद हो जाती है तो वहीं पर मंदिर के रसोई की चमतकार की बारे में बात करें तो यहां पे जो प्रशाद है महा प्रशाद है वो हमेशा साथ बरतनों में ही पकता है जिसमें सबसे उपर के मिट्टी के बरतन का ही प्रशाद पकता है उसके बाद फिर उसके नीचे का फिर नीचे का फिर नीचे का और फिर सबसे आखरी में वो प्रशाद पकता है जो बरतन विल्कुल आग के उपर रखा हुआ है चाहे जितने भी मात्रा में प्रशाद बन जाए कभी भी वेस्ट नहीं जाता है और कभी एक्स्ट्रा भी नहीं होता है इस मंदिर के चमतकारों के मैं जितनी बात करूं उतनी कम है दोस्तों इस मंदिर के गुम्बत के उपर आकर एक बास बैट गया था फिर अभी कुछ दिन पहले एक बहुत ही अजीव गरीब घटना हुई इन सारी चीजों को मदे नजर रखते हुए सभी लोग का ये मानना है कि ये सारी घटना यूँ ही अपने आप नहीं हो रही है बलकि आने वाले समय की एक अनहोनी का इशारा हो रहा है मानों कि भगवान जगनात खुद अपने भक्तों को अगा कर रहे है ये सारी चीजे हो रही है ये ताकि लोग जान जाए कि आने वाले समय में कोई बहुत बड़ी अनहोनी हो सकती है कोई बड़ी घटना हो सकती है उससे कुछ ही समय पहले एक और घटना सामने आये थी कि मंदिर के उपर का जंडा जल गया था ऐसी तरह-तरह की बाते सामने आ रही है अभी हाल-फिलाल की ही बात करें तो मंदिर के पुजारी जब मंदिर के पट बंद करके जाते है तो अच्छे से चेक कर लिया जाता है कि मंदिर में सब कुछ सही है के नहीं कोई छिपकर तो यहाँ पर नहीं बैड़ किया या फिर कोई किसी तरह की शरारत तो नहीं करना चाहा है उस दिन भी बिलकुल ऐसा ही हुआ, मंदिर के पुजारियों ने मंदिर के अच्छे से जाच किये, आखरी प्रक्रिया जो होती वो सारी प्रक्रियाएं किये, मंदिर के पट बंद किये और अपने अपने घर को चले गए। भगवान जगनात खुद ये बताना चारे हैं कि आने वाले समय में एक बहुत बड़ी दुरगटना घटने वाली है, समल सको तो समल जाओ, लोग कापने लगे, अफरा तफरी में पुलिस को बुलाया गया, पुलिस जब पहुची तो पुलिस भी देख कर हैरान, किसी उको सम आज में नहीं आ रहा था कि इतनी बड़ी घटना यहां पर घट कैसे गई, घटना दर असल यह थी कि मंदिर के रसोई में जहां पर 500 से जादा रसोईया और उनके लगभग 300 सहया काम करते हैं, जहां पर माना जाता है कि खुद माता लक्ष्मी और माता अनपूर्णा अपन कि स्टार्टिंग में ही बताया था कि वो एक ऐसी चमतकारी और रहसमय रसोई है, जहां का जो भोज है, जहां का जो प्रशाद है, वो एक बून भी कम नहीं पड़ता है, नहीं जादा होता है, वहां पर जब भोज बनता है, वो अलग-अलग साथ मिट्टी के बरतनों में बनता है, और सबसे उपर का जो प्रशाद है, वो सबसे पहले पकता है, इतनी जादा चमतकारी रसोई, जहां पर खुद माता लक्ष्मी माता अर्ण पूर्णा भगवान जगननात का आशिरवाद है, वहां पर कैसे मंदिर के पट बंध होने के बाद इतनी बड़ी घटना घट गे, फुलिस वालों ने अफरा तफरी में वहां के CCTV कैमरे को चेक किया, जो की रेर कंडिशन में ही किया जाता है, वहां के CCTV कैमरा को चेक किया गया तो लोग क्या पाए, जो अभी तक बहुत ज़ादा घबरा रहे थे कि ये बहुत बड़ी अनहोनी है, ये भगवान ज लेकिन ये क्यों किया, CCTV में क्लियर ये कैद हुआ है कि एक आदमी वहां पे घुसा है, रसोई के सारे बरतनों को तोड़ा चूलों को तोड़ा और वहां से भाग गये, किसी वह को समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा उसनी किया क्यों, पुलिस वाले जांच में लग गए, जल मंदिर के भोज में, मंदिर के पहाप्रशाद में काला बजारी की जा रही है, उसका ये कहना है कि एक तरफ भक्तगर्णों को प्रसाद नहीं मिलता है और मंदिर के ट्रस्ट के लोग हैं, एक तरीके से बिजनस कर रहे हैं, तो इस बात से काफी जादा दुखी था, वो मुच में लोगों की आस्था के चलते इस तरह का बिजनस किया जा रहा है, लोगों की भावनाओं को ठेस पहुचे के इस तरह की काला बजारी की जा रही है, हमें ये सारी चीज़े नहीं पता, हमें सिर्फ इतना पता है कि आपको सबक सिखाना है तो इसका कोई तरीका नही यह कोई तरीका नहीं होता कि इस तरह से जाके इतनी बड़ी घटना को अंजाम दे दिया जाए जिसे काफी सारे लोग की आस्ता को ठेस पहुचे अगर आपकी आस्ता को ठेस पहुच रहा था तो आपने क्या किया आपने भी तो हजारों लाखों लोग की आस्ता को ठेस पहु ये कोई तरीगा नहीं होता लेकिन हमें इतना समझ में आ रहा है कि हम बहुत घोर कल्यूग की तरफ जाते जारे हैं कुछ भी कहूँ ये जमाना ऐसा आ गया है कि आप कहीं पे भी चले जाओ आपको ऐसा लगा कि हर एक इंसान अपने फायदे के लिए ही जी रहा है चाहे वो क किसी भी बात का आपको बुरा लगा हो मैंने उतना ही कहा जितना मुझे समझ मैं अब आपको क्या समझ में आपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए अब तक इस वीडियो को देखे तो लाइक जरूर कर देना जिंदगी में कभी भी मौका मिले तो भगवान जगनना बॉक्स में क्लिक करके डिरेक्ली वहां पर जुड़ जाना किसी भी तरह का सुझाओ या फिर बाते करते रहना है तो मैं वहां पर मिली जाओंगा चलिए गल फिर से मिलते हैं तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगा दिन शुभ हो जय श्रे कृष्णा झाल